इस्राइल को मिल गया पियम मोदी का साथ फाइटर जेट और सेना तयार 24 घंटे में खत्म हो जाएगा हमास अपने दोस्त इस्राइल के लिए पियम मोदी ने कर दिया बहुत बड़ा एलान पूरी दुनिया में हो गया भारत का नाम भारत की ताकत देख अमेरिका भी हिल गया ब्रिटेन ने बजाई ताली इस्राइल के लिए भारत बन गया बड़ा भाई पियम मोदी को जैसी खबर मिली कि उनके दोस्त बेंजमिन न्यात्रिहू संकट पर है इस्राइल से पहले भारत में इमर्जंसी मीटिंग शुरू हो गई दो घंटे के अंदर मोदी ने ऐसा फैसला लिया कि इस्राइल के अंदर मोदी मोदी होने लगा अमेरिका भी देखता रह गया और इधर पियम मोदी ने पूरी दुनिया को बता दिया कि भारत जो कर सकता है वो कोई नहीं कर सकता इस्राइल के अंदर लोगों को घरों के अंदर ही रहने के लिए कहा गया है बाहर सिर्फ सेना और आतंकियों के बीच लडाई हो रही है जमीन से लेकर आसमान तक सिर्फ मौत मन रहा रही है कुछ देर के लिए इस्राइल को लगा था कि अब हालात बिगड रहे लेकिन जैसे पियम मोदी ने इस्राइल के गंदे पर अपना हाथ रखा इस्राइल के पियम बेंजमीन नेटनियाहू भी भाउक हो गए अगले 24 घंटे में हमास के आतंकियों का खात्मा तैमाना जा रहा है पियम मोदी ने इस्राइल को क्या संदेश दिया है और क्या करने वाले उससे पहले आपको बताते हैं कि आगीर हमास क्या है जिसने इस्राइल पर हमला किया है इस्राइल से दुश्मनी मोल लेने वाला हमास फिलिस्तीन के एक इस्लामिक चरमपंती संग्ठन है साल 1987 के जन आंदोलन के बाद शेक एहमद यासीन ने इस संग्ठन की निव रखी थी तब से अब तक हमास फिलिस्तीनी इलाकों में इस्राइल को हटाने की लडाई लड़ रहा है गाजा पटी से उपरेट होने वारा हमास इस्राइल को देश के तौर पर मानिता नहीं देता है और इस पूरे इलाके में एक इस्लामिक राश्ट की सापना करना चाहता है इस्राइल को पता था कि दुनिया जब साथ छोड़ देगी उस वक्ट भारत उसका साथ जूरू देगा अब ऐसा ही हुआ है पिम मोदी को जैसी खबर लगी कि हमास ने भारत के दोस्ट इस्राइल पर हमला किया है PM Modi ने खुला एलान कर दिया है कि भारत इस्राइल के साथ खड़ा है PM Modi ने कहा कि इस्राइल की मदद करने के लिए हम पूरी तरह से त्यार है PM Modi ने X पर एक संदेश इस्राइल के लोगों के खातिल लिखते हैं इस्राइल में अतंकवादी हमलों के खबर ने मुझे अंदर से गेरा सद्मा दिया है हमारी प्रातनाय निर्दोश फिर्टों और उनके परिवारों के साथ है Modi ने लान करते वे कहा है कि हम कटिन समय में इस्राइल के साथ एक जुटता के साथ खड़े हैं सूत्रों के हवाले से खबर है कि PM Modi और इस्राइल के PM बेंजमिन नेतनियाहू के बीच फोन पर बातचीत भी हुई है इस दोरान PM Modi ने भरोसा दिया है कि दुनिया कुछ भी कर ले लेकिन भारत अपने दोस्तों का साथ कभी ने छोड़ता है PM Modi के इस एलान को सुनकर अमेरिका भी हैरान रहे गया है अमेरिका को लग रहा था कि इस्राइल उससे मदद मांगेगा लेकिन भारत ने पूरा खेली पलड़ दिया है PM Modi के एलान के बाद ब्रिटेन भी इस्राइल के साथ खड़ा हो गया है मतलब साफ है कि इस्राइल को मुस्लिम देश बनाने का खौब देखने वाला हमास अब अगले 24 घंटे के अंदर खत्म हो सकता है PM Modi ने जब से इस्राइल का साथ देने का एलान किया है दुनिया के कई देश इस्राइल के साथ आकर खड़े हो गए सबसे पहले हमास में हिस्राइल पर करीब 7000 रौकेट दागे थे ये जानकारी खुद हमास के लड़ाकों ने दी है जिसमें करीब 25 लोग इस्राइल के मारे गए इस हमले के बाद इस्राइल ने युद्ध का एलान कर दिया सुत्रो का दावा है कि दर पियम मोदी ने भी सेना को त्यार रहने के लिए आदेश दिया है इस्राइल में भारत के लोग भी हैं अगर हालात बिगड़े तो भारत की सेना इस्राइल में उतर सकती है इसराइल भारत को बड़े भाई की तरह मानता है शायद मोदी यही फर्ज इसराइल के साथ निभा रहे है वैसे आपको क्या रगता है क्या भारत को इसराइल का साथ देना चाहिए अपनी रायाप कमेंट बॉक्स पलिकर जरू दे प्यूर रिपॉर्ट